पड़ाई का नुकसान ना हो इसलिए पिरेंट्स ने बच्चों को मुबाईल फोन तो दे दिये लेकिन सई तरीके से निगरानी नी की और उसके दुष्ट परनाम अब सामने आ रहे हैं जिहां हाल ही में ऐसा मामला पूने में देखने को मिला जहां 13 साल के लड़के ने मामली से जगडे में 11 साल के बच्चे की हत्या कर दी और जब पुलिस ने जाच की तो चोकाने वाले परनाम सामने है जिहां हत्या करने वाले लड़के ने दृश्यम फिलम जिहां अजे देवगन की दिरिशे फिलम को डाउलड कर बार-बार देखा और वारदाप्त को अंजाम दिया सिर्व यही नहीं पुलिस ने सडकों पर बेवजा वाहनों के तोड़ फोर्ड के मामलों में भी कई नबालिक बच्चों को शामिल किये गए हैं पुलिस की स्टड़ी में पता चला है कि बच्चे स्मार्टफोन का बे तहाशा इस्तमाल कर रहे हैं और ततकाल फेमस होने के लिए किसी भी हद को पार करना चाहते हैं यह सिलसले में पुने में के पुलिस कमिशनर सुरिंदर देश्म कहते हैं शेहर में जादा तर पेरेंट्स नोकरी के लिए घर से बाहर होते हैं उन्हें नहीं पता होता है कि उनके बच्चे सारा दिन क्या देख रहे हैं उनका क्या बरताव है उनके कौन से दोस्त हैं तो ये उनके लिए खतरनाक साबित हो सकता है तो पेरेंट्स को जागरूख हो के उनका ध्यान रखना होगा खबरों के लिए हमारे साथ बने रहें और देखते रहें आज शाम प्लस